नमस्कार, खबर जरा हटके में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और आज रहों आपको बताते हैं कि किस तरह भारत ने निकाली बाल की खाल और ढूंडा पाक परमाणू सईयंत्र जब पाकिस्तान ने सिखातंकियों को हतियार उपलप्त कराने का घ्रूरित काम शुरू किया तो ततकालें परधानमत्री इंदिरा गांधी ने सोचा कि हमारे पास एक विदीशिक खूफिया विभाग भी होना चाहिए हलाकि किसी एजनसी का गठन नहीं किया गया बलकि रिसर्च एन एनलेसे स्विंग यानि की रॉकी स्थापना हुई जो किसी एजनसी के तोर पर वर्गी कुरूत नहीं है वर्ष 1968 में आरेन काव द्वारस थापित रॉक का पहला फोकस पाकिस्तान था और दूसरा चीन क्यूंकि चीन भारत के खिलाफ पाकिस्तान की सामरिक दुरुष्टी से मदद कर रहा था साल 1994 में भारत के पोखरन परमाणू परिक्षन के बाद भारत और पाकिस्तान के बिच हतियारों के एक होड शुरू हो गई भारत की बढ़ती परमाणु शम्ताओं से चोकस पाकिस्तान ने खुद के लिए परमाणु हत्यार निर्माण के लिए मदद की खोश चुरू कर दी जिस प्रकर से परमाणु संसादान सैंत्र से अमेरिका और कनाडा ने भारत की मदद की वैसे इस अङब्धर के दशचक में फ्रांस पे भी वही तकनिक उपलब करा कर पाकिस्तान की मदद की साथी चीनी तकनिशियनों ने भी परमाणु हत्यार बनाने के लिए यूरेनियम को संशुदित करने में पाकिस्तान की मदद की बहराल पाकिस्तान को फ्रांस की मदद जगजाहिर थी लेकिन कहूटा में खुफिया परमाणो सयंत्र सबसे छिपा हुआ था यहां तक की भारत और इसराइल से भी इसराइल का खुफिया विभाग मौसाद पाकिस्तान के परमाणू कारेकरम को लेकर चिंतित था क्योंकि पाकिस्तान के परमाणू कारेकरम के पिता महा वैग्यानिक एक्यो खान ने प्योंग योंग की यात्रा की थी आज सबी जानते हैं कि उत्तर कोडिया ने परमाणू बम बनाने की तक्निक एक्यूखान से हासिल की है इसलिए मौसाद पाकिस्तान के परमाणू कारेक्रम की जानकारी के लिए भारत के रौक के साथ मिलकर काम कर रहा था फ्रांस को भी पाकिसान की योज़नाओं को लेकर चिंता होने लगी जिस वजह से उसने भी अमेरिका के दबाओं में उसकी सहता बंद कर दी फ्रांस देरा मदद बंद करने के बाद पाकिसान ने अपना सारा ध्यान खूफिया तॉर पर कहुटा परमाणू सयंत्र को किसी तरह से विक्सित करने में लगा दिया दूसरी और सत्तर के देशक के अंतीम सालों में रौ ने पाकिस्तान की वीतर अपना अच्छा नेटवर्क बना लिया था जिससे उसे कहुटा परमाणू सयंद्र की जानकारी अफ़ा के तौर पर मिली थी लेकिन समस्या ये थी कि इस जानकारी की पृष्टी कैसी की जाए परमाणू सयंद्र में गुसपेट की कोशिश में सालों लग सकते थे और वह मुर्खता पूर्ण भी हो सकता था यहाँ इस बात को ध्यान में रखना जरूरी है कि पाकिस्तान ने इस अभियान को इतना गुपत रखा था कि रौकों भी इसकी जानकारी अफ़ाओं के जरीये मिली थी फिर काश्चर जनक अभियान में रौके एजेंटों ने कहुटा में नाई की दुकान पर बाल कटवाने आये पाकिस्तानी वग्यानिकों के कटे हुए बालों को चुराया उन वग्यानिकों के चुराये गए बालों के सेंपल में विकिरन की जाज़ खी गई जिसमें अफ़ाखी प्रुष्टी हो गई अब भारत को पता चल गया कि कहुटा सेयंत्र परमानों हतियार बनाने के लिए प्यूटोनियम संशोदन सेयंत्र था भारत में अब स्पष्ट कर दिया था कि पाकिस्तान परमानों हतियार का निर्मान कर रहा है इस दोरान भारत और इसराइल की खुफिया एजन्सियों ने मिलकर सक्री अभिहान चलाया इसके बाद इसराइल सीधे तोर पर कहुटा सेयंत्र को बम से उड़ाना चाहता था लेकिन यहाँ पर भारत की और से एक बहुत बड़ी असावधानी हो गई हमारी तदकालिन परधानमंत्री मुरारजी देसाई ने जो उस समय तदकालिन पाक तानाशाद जनरल जिया उलहक से बाच्चित किया करते थे फॉर्म पर बाच्चित के दौरान उनसे कहा दिया कि उन्हें पाकिस्तान की खूफिय अभिहान की जानकारी है इसके बाद पाकिस्तान ने फॉरं से भी रौ नटवक को खत्म कर दिया और इस्राइल की बंबारी से बचने के लिए अमेरिका से गुजारिश की इस शांदार असवल अभियान के बाद अपने परमाणू कारेकरमों की जानकारी को गुपत रखने के लिए पाकिस्तान हमेशा चिंतित रहा है रौ और उसके एजेंटों ने जो किया वो कुछ नहीं बलकि इतियास के सबसे कठिन और जोखिम भरे अभियानों में से एक था लेकिन हमारे राज लिताओ की विवेक हिंता से सब कुछ मिट्टी में बिल गया लेकिन जिस तरह से पंडित नहरों ने 1962 में बड़ी संख्या में भारतिय सेनिकों की जान से खिलवार किया था ठीक उसी तरह से मुरार्जी देशाई ने भारत के बड़ी संख्या में रौ एजेंटों की बली दे दी यह हमारे देश की राष्ट नायक है जो कि राष्ट के बारे में भी अच्छी तरह सिल नहीं सोचते हैं कहा तो यह भी जाता है कि मुरार्जी भाई द्वारा असावधानी वश दी गई इस सूचना के चलते ही बाद में उने पाकिस्तान के सबसे बड़े सम्मान निशाने पाकिस्तान से नवाजा गया था